हर कोई सीरियल्स में एक अच्छी प्रेम कहानी देखना पसंद करता है और एक ऐसे ही शो Kahin To Hoga ने हमें Kashish बनी Aamna Sharif और Sujal बने Rajeev Khandelwal की सबसे यादगार प्रेम कहानी दी है। इस शो ने इन दोनों को रातों रात स्टार बना दिया। वैसे तो आप इनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन क्या आप इन दोनों की love story से लेकर breakup story तक की सारी कहानी जानते हैं कि कब दोनों को एक दूसरे से प्यार हुआ और दोनों का ब्रेकअप कैसे हो गया? तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इन दोनों की love story और breakup story की सारी दास्तान सुनाएंगे। वेल, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। साथ ही इस खूबसूरत जोड़ी के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दरअसल आपको जानकर हैरानी होगी कि Kahin To Hoga सीरियल में Kashish का किरदार निभाकर सभी का दिल चुराने वाली अभिनेत्री Aamna Sharif और Rajeev Khandelwal की मुलाकात इसी सीरियल के दौरान हुई थी, जहां शुरुआत में तो दोनों के बीच काफी अच्छी दोस्ती हुई और दोनों ने एक दूसरे के साथ काफी समय बिताना शुरू कर दिया। लेकिन सीरियल Kahin To Hoga की शूटिंग के दौरान आमना और राजीव की इतनी ज्यादा नजदीकियां बढ़ गई कि इनकी दोस्ती प्यार में बदल गई, जिसके बाद दोनों की real life love chemistry TV पर साफ देखने को मिलती थी। स्पॉट बॉय की एक रिपोर्ट की माने तो दोनों एक दूसरे को लेकर काफी गंभीर थे। ये भी बताया जाता है कि दोनों जल्द ही शादी भी करने वाले थे, लेकिन धीरे-धीरे इनके बीच कुछ गलतफहमियों की वजह से झगड़ा होना शुरू हो गया। बाद में बात इतनी बढ़ गई कि दोनों ने एक दूसरे से बात करना ही बंद कर दिया और इसका असर उनकी स्क्रीन केमिस्ट्री में भी दिखने लगा था। खबरों के मुताबिक Rajeev Khandelwal Aamna Sharif को धोखा दे रहे थे। वो उन्हें छोड़कर किसी दूसरी एक्ट्रेस से प्यार करने लगे थे। हालांकि इस अभिनेत्री के बारे में सोशल मीडिया पर अभी तक कोई जानकारी नहीं, पर उसकी वजह से ही इनका ब्रेकअप हो गया। जी हाँ, उस अभिनेत्री की वजह से दोनों के बीच अक्सर लड़ाई झगड़े होते, जिसके चलते जब राजीव और आमना सीरियल में शूट देते तो रियल लाइफ में भी उनकी अनबन रिहर्सल में नजर आती थी और सीरियल में उनकी केमिस्ट्री उतनी अच्छी नहीं दिखाई देती। इस तरह दोनों की लड़ाई दिन पर दिन बढ़ती गई और दोनों का ब्रेकअप हो गया। दोनों ने तय किया कि वो भविष्य में साथ काम नहीं करेंगे। इस तरह ही दोनों हमेशा के लिए अलग हो गए। वही बात करें दो बेहतरीन कलाकारों के अभिनय करियर के बारे में, जहां Aamna Sharif ने अपने करियर की शुरुआत साल 2003 में आए शो Kahin To Hoga से की थी, जिसमें इनके अच्छे प्रदर्शन को देखते हुए इन्हें और भी कई सीरियल्स में काम करने का मौका मिला, जिनमें होंगे जुदा ना हम, एक थी नायिका और कसौटी जिंदगी जैसे लोकप्रिय सीरियल्स शामिल हैं। वहीं आपको बता दें कि आमना कसौटी जिंदगी के कोमोलिका चौबे के किरदार के लिए ज्यादा जानी जाती है। वहीं Rajeev Khandelwal ने साल उन्नीस सौ अठानवे में प्रसारित शो बनफूल से टीवी इंडस्ट्री में डेब्यू किया, लेकिन इन्हें असली पहचान क्या हादसा क्या हकीकत शो से मिली, जिसके बाद इन्हें Kahin To Hoga, CID, left right left और संवाददाताओं जैसे और भी कई सीरियल्स में देखा गया। इसके अलावा इन्होंने कई शानदार फिल्मों में भी काम किया है। कल आपको राजीव और आमना की जोड़ी कैसी लगती थी, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी और चटपटी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।